तो इस तो यह अक्षिकुमार और अर्सदवार्सी को आपने पिछले ही वक्त फिल्म बच्चन पांड़े में देखा लिकिन अब यह दोनों इस्टार एक बाफ फिर से साथ आने जा रहे हैं लिकिन इस बार आपको काफ़ ज़्यादा मज़ा आने ओला है जैस्टियों जोली लेलबी वन और जोली लेलबी टू से अक्षिकुमार और अर्सदवार्सी जो कि आने जा रहे हैं साथ फिल्म जोली लेलबी थिरी में यह उस तो पिछली वक्त यहां पर कहा जा रहा था कि यहां जोली लेलबी थिरी जो कि काफ़ी जल्दी आने ओली है और अक्षिकुमार तो इस film में एक बाव फिर से रहेंगे ही लिकिन जैसे कि उस तो अभी यहां लेटिस रिपोर्ट के जरी बताया जा रहा है कि यहां अरसद वार्सी जो कि इस film के लिए लगबख कनफर्म हो चुके है जैसे तो यहां जोली लेल भी 3 में यहां पर हमें अक्षेव अरसद आपस में भीड़ते वें दिखेंगे यानि क्या जोली लेल भी 1 से अरसद वार्सी और जोली लेल भी 2 से अक्षे कुमार जो कि एक साथ मिलकर अब यहां पर हमें केस लड़ते वें दிखेंगे अलकि यहां इस film में दोनों जुकि एक दूसरे के आमने सामने होंगे साथ यहां सुरफ सुकला एक बाफ फिर से जच की कुरसी पर हमें बेठे वे दिखेंगे तो इसमें जुलिय लिल भी थिरी जुकि काफी ज्यादा धमाकेदार रहेगी और यहां इस film में हमें इस तरह का कानूनी पेच देखने को मिलेगा जुकि यहां सभी को पूरी तरीके से हिरान कर देने वाला है और यहां film जुकि एक बाफ फिर से काफी ज़्यादा गुमाओधार होगी लेकिन क्योंकि इस बार दोनों ही वकील जुकि काफी ज़्यादा काभील है और साथ ही काफी इमानदार भी यहनि कि इस तो कहा जैसकता है कि यहां जुलियल बी 3 में हमें कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जुकि सब को दंग कर दे तो इस मिस्ते हैं फिलाल तो यहां काफी जल्दी हमें जुलियल बी 3 की एक बीगन आउसमेंट होते हुए जानने को मिलेगा कि यह अरसाद और अक्षय एक साथ आ रहे है और यह फिल्म जो कि अब हमें फाइनली दो जर तीवीज में ही देखने को मिल सकती है साथ यह और बॉलीवुट से जोड़ी लेटिस्ट अबडेट के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें लेक्षय कमेंट जरूर करें